हाँ जी, राम राम जी, क्या हालचाल आपके? उम्मीद करता हूं आप और आपका परिवार ठीक ठाक होगा। तो सीईटी वाले बच्चे लगातार कमेंट कर रहे हैं और कमेंट तो स्वाभाविक सी बात है क्योंकि वो कहीं पर भी जानकारी नहीं मिल रही है। यदि आपने पहले मेरी वीडियो जो डिटेल सीईटी का नोटिफिकेशन आया था, जब मैंने वो वीडियो बनाई थी, यदि आपने वो देखी होगी तो मैंने उस वीडियो में भी बताई थी कि ऐसे होता है, वैलिड है या नहीं वैलिड है। तो आईटीआई वाले जो बच्चे हैं, आईटीआई बेस पे बहुत सारी वैकेंसी निकली हुई है सीईटी में, ठीक है। तो बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिन्होंने आईटीआई नहीं कर रखी है, उन्होंने पॉलिटेक्निक कर रखी है या फिर ग्रेजुएशन डिग्री कर रखी है उस ट्रेड में, यानी कि बीटेक कर रखी है। तो वे बच्चे एलिजिबल हैं या नहीं है, वो वैलिड है या नहीं है। यानी कि एएलएम की पोस्ट है तो एएलएम की पोस्ट आपकी इलेक्ट्रीशियन बेस पे होती है। तो यदि किसी बच्चे ने आईटीआई ना कर रखी हो लेकिन उसने पॉलिटेक्निक कर रखी हो इसी लाइन में, इलेक्ट्रीशियन में ही उसने आपकी पॉलिटेक्निक की या बीटेक की डिग्री कर रखी है, तो क्या बच्चा वो वैलिड होगा या नहीं होगा? बहुत सारे कमेंट इसके ऊपर आ रहे हैं। तो मैंने चेयरमैन साहब से बात करी थी तो उनका रिप्लाई आया है, वो देख लीजिए क्या आया है। ये देख लीजिए, आईटीआई ना हो, डायरेक्ट पॉलिटेक्निक कोर्स हो उसी ट्रेड में, तो क्या एलिजिबल है? तो बिल्कुल है, यहां पे आप ये देख सकते हैं। तो सेम ट्रेड में यदि आपकी हायर क्वालिफिकेशन है, सेम ट्रेड में यदि आपकी हायर क्वालिफिकेशन है तो आप एलिजिबल होंगे, ठीक है, आप वैलिड होंगे। तो मेरे हिसाब से आपका डाउट दूर हो गया है। इसके अलावा कल मैं HSSC ऑफिस जा रहा हूं चेयरमैन साहब से मिलने या इंटरव्यू लेने, तो यदि आपके माइंड में कोई सवाल है जो आप पूछना चाहते हैं, जानकारी लेना चाहते हैं, आपको ऐसा लगता है कि ये सवाल चेयरमैन से पूछा जा सकता है और वहां से सही जवाब मिल सकता है, तो आप कमेंट कर सकते हैं या फिर आप इस नंबर पे व्हाट्सअप कर दीजिए आपका सवाल पूरी डिटेल के साथ, आपके नाम के साथ, आपका वो सवाल मैं जरूर पूछने की कोशिश करूंगा, ठीक है। यदि पॉसिबल हुआ तो जरूर पूछूंगा। तो आप इस नंबर पे मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप पर, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। या आप जो मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, टेलीग्राम ग्रुप में नहीं, आपको यहाँ पे जाना है KTDT जी, ये सर्च कर लेना है। ये मैसेज डायरेक्ट मेरे पास आता है टेलीग्राम के ऊपर। टेलीग्राम आपको चलाना है, वहां पे at the rate K T D T G search करना है। पर्सनल अकाउंट पे जाके आप मेरे पास डायरेक्ट मैसेज भेज सकते हैं, मैं आपके मैसेज सेंड करके वो सवाल आपका पूछने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो ये अपडेट थी आप सभी के लिए। लाइक जरूर करना है वीडियो को, शेयर जरूर करना है और चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो किस चीज का वेट कर रहे हो, फटाफट कर लीजिए, ठीक है। और कुछ बच्चे डिमांड कर रहे थे कि इलेक्ट्रिशियन थ्योरी का बैच चाहिए, तो KTDT ऐप पे मात्र दो सौ सत्तानवे रुपए में सौ घंटे का कंटेंट उपलब्ध है। KTDT ऐप पे पूरा का पूरा बैच डाल रखा है, आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। आज की इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का समय शुभ रहे।